भारत को हिंदू राष्ट्र घोषित करने की मांग को लेकर बागेश्वर धाम से तनोट जैसलमेर तक निकली यात्रा आज फलोदी पहुंची, जहां सनातन प्रेमियों के साथ राष्ट्रभक्तों ने यात्रा का भव्य स्वागत किया। भारत को हिंदू राष्ट्र घोषित करने की मांग को लेकर बागेश्वर धाम से तनोट जैसलमेर तक निकली यात्रा आज फलोदी पहुंची, जहां सनातन प्रेमियों के साथ राष्ट्रभक्तों ने यात्रा का भव्य स्वागत किया। ये यात्रा शहर के पीडब्ल्यूडी चौराहा से होकर बिजलीघर रोड, नगर परिषद मार्ग से होकर जनरल राज सर्कल के रास्ते राय का बाग पहुंची। ये यात्रा तनोट जैसलमेर के लिए वहां से रवाना हुई। यात्रा से पूर्व शहर के नेशनल हाईवे ग्यारह स्थित विश्वकर्मा छात्रावास में यात्रा में शामिल सभी भक्तों, सदस्यों का यात्रा का नेतृत्व कर रहे महाराज एस के स्वामी द्वारा वैदिक मंत्रोच्चार के साथ पूजन कर शुरुआत की गई। यात्रा का नेतृत्व कर रहे महाराज एस के स्वामी ने इस यात्रा को प्रमुखता से कवर करने पर मीडिया का भी धन्यवाद किया। उन्होंने कहा कि राष्ट्र हितार्थ इस हवन में मीडिया की भूमिका इतिहास रचेगी। उन्होंने कहा कि भारत को हिंदू राष्ट्र घोषित करने की मांग को लेकर ये यात्रा बदस्तूर जारी रहेगी जब तक कि केंद्र सरकार द्वारा हिंदू राष्ट्र घोषित नहीं किया जाए। बागेश्वर धाम से तनोट जैसलमेर तक जाकर भारत की सीमा तक ये यात्रा पहुंचेगी।
मैं पहले तो जी मीडिया का और आप लोगों का और राजस्थान की भूमि का और राजस्थान के भाइयों का वैष्णव शक्तिपीठ श्री हरिशरणम सापला और बागेश्वर धाम की तरफ से मैं स्वागत करता हूं और धन्यवाद करता हूं, शुक्रिया करता हूं और इनके चरण स्पर्श करता हूं, क्योंकि इस यात्रा का जो उद्देश्य है जो हम लेके चले थे, उस उद्देश्य में राजस्थान की भूमि, राजस्थान के भाई सौ प्रतिशत इस यात्रा और विचार के साथ समर्पित हैं। मैं उनका धन्यवाद दूँ। यात्रा बागेश्वर धाम से हमारी जो प्रथम यात्रा थी वो बागेश्वर धाम से तनोट ना सॉरी बागेश्वर धाम से खीर भवानी कश्मीर तक की यात्रा संपन्न करके आए हैं। उसमें जितने भी रास्ते में कस्बे गांव थे सबसे संपर्क करते हुए और हंड्रेड परसेंट सौ परसेंट लोगों की आंखों में प्यार था, रोशनी थी, उन्होंने सम्मान किया और समर्थन किया। दूसरी यात्रा का प्रयास है ये बागेश्वर धाम से तनोट माता मंदिर पाकिस्तान हिंदुस्तान के बॉर्डर तक। तो रास्ते में जितने गांव आए हैं, कस्बे आए हैं, जो भी धार्मिक संस्था आए हैं, उन्होंने स्वागत किया है, सम्मान किया है, समर्थन किया है। वैष्णव शक्तिपीठ श्री हरि शरणम सापला उनका धन्यवाद करती है, स्वागत करती है। अब उद्देश्य मात्र यही है कि वैष्णव शक्तिपीठ तो उन्नीस सौ नब्बे से प्रयास में है इसी नारे के, लेकिन मैं माननीय धीरेन्द्र भाई जो बागेश्वर धाम के मुखिया हैं उनका धन्यवादी हूँ कि उन्होंने एक नया शंखनाद दिया हिंदू राष्ट्र की घोषणा को लेके और उससे प्रभावित होकर ऊर्जा को लेकर ये वैष्णव शक्तिपीठ के सभी जो राष्ट्रभक्त हैं वो इस प्रयास में हैं कि जब तक हिंदू राष्ट्र घोषित ना हो ये यात्रा चलती रहे और लोगों के पास इसका संदेशा जाता रहे। तीसरी यात्रा माता तनोट का आशीर्वाद लेके और प्रार्थना करके फिर अगली तीसरी जो यात्रा है उसका प्रयास ये है कि बागेश्वर धाम से और सिद्धि विनायक मंदिर बम्बई तक जाएगी। फिर अगली जो यात्रा है वो बागेश्वर धाम से कालिका मंदिर कलकत्ता तक जाएगी। उससे अगली यात्रा बागेश्वर धाम से लेके कामाख्या जो मंदिर है गुवाहाटी में, आसाम में, वहाँ तक जाएगी। फिर आखिरी जो यात्रा है वो तो उसकी इच्छा है आगे और भी चल सकती है, वो बागेश्वर धाम से और लेह लद्दाख में जो पड़ती है वहाँ मठ है दलाई लामा का, तो क्योंकि वो जो बौद्ध परंपरा है वो भी भगवान विष्णु की परंपरा है, तो वहाँ जाके वहाँ तक पहुँचेंगे और वहाँ भी प्रार्थना करेंगे। और ये यात्रा जब तक घोषणा माननीय सरकार नहीं कर देती जब तक ये यात्रा जारी रहेगी। और इसमें अभी अभी करीब चार लाख लोग जुड़े हुए हैं, जिसमें से करीब बीस बाईस हज़ार विदेशी जुड़े हुए हैं। उम्मीद ये है कि यात्रा के चलते चलते दस बीस लाख लोगों की आवाज़ बन जाएगी और दस बीस की लाख की अगर आवाज़ बनेगी तो ये दस बीस करोड़ भी हो जाएगा। और माननीय प्रधानमंत्री जी जो हैं वो सक्षम हैं, इसमें सरकार भी सक्षम है और देश की भावनाओं को समझे और आने वाले समय को तो समझते ही है। और हमारी प्रार्थना है वैष्णो शक्तिपीठ की, देश के हज़ारों लाखों लोगों की, कि वो शीघ्र ही समय रहते भारत को हिंदू राष्ट्र घोषित करे, जिससे ये देश सुरक्षित रहे। जय हिंद।
भारत माता की।